Okay, good morning students. Welcome to Learners Academy. So this class is all about trigonometric functions. Six trigonometric functions है बेटा, जितना अच्छे से समझ लोगे ना उतनी जर्नी आगे की आसान हो जाएगी, क्योंकि उतनी जर्नी आगे की आसान है नहीं, बट आसान बन जाएगी थोड़ी सी अगर इन छह Trigonometric Functions को ढंग से बिल्कुल मन में बैठा लोगे तो। ठीक है। क्लास इलेवेंथ के लिए, क्लास इलेवेंथ के लिए ये क्लास है छह Trigonometric Functions के इंट्रोडक्शन की, सिक्स ट्रिग्नो फंक्शंस इंट्रोडक्शंस। ठीक है। एंड क्लास ट्वेल्थ के लिए ये कंबाइंड क्लास है जिसमें आपका जो सेकंड चैप्टर है इनवर्स Trigonometric Functions, उसको स्टार्ट आज नहीं कर रहे हैं, कल से करेंगे आपके लिए इनवर्स Trigonometric Functions। तो आज क्या कराएँगे आपको, आज आपको जो ये क्लास इलेवेंथ को पढ़ा रहे हैं इसका आपके लिए रिवीजन है, रिवीजन टू दिस टॉपिक, ताकि इनवर्स तभी समझ में आएगा जब सीधे पता हो। तो सीधे पता हो तो पता होंगे, नो डाउट आप इलेवंथ क्रॉस करके आए तो पता होंगे, बट रिवाइज करना जरूरी है। तो एक क्लास हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ की, ओके, इसलिए आज की क्लास कंबाइंड क्लास है। ठीक है, चलें स्टार्ट करें। छह ट्रिग्नोमेट्रिक, मतलब मुद्दा ये कि आज की क्लास में अपने को छह Trigonometric Function ढंग से समझना है। अच्छा, क्या क्या समझना है उसके बारे में, होते क्या है, उनकी डोमेन क्या होती है, ठीक है, उनकी रेंज क्या होती है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उनका ग्राफ क्या होता है, छह के छह का ग्राफ क्या होता है। स्टार्ट करें, ओके चलो। तो देखो बेटा, Trigonometric Functions को हम सबसे पहले एक यूनिट सर्किल अप्रोच से समझेंगे। आपको ये तो बिल्कुल सबको पता होगा कि अगर हम साइन और कॉस को समझ गए तो बाकी चार भी समझ में आ जाते हैं, आ जाते हैं। टेन क्या होता है, sine divided by cos, tan theta क्या होता है, sine theta divided by cos theta, ठीक है। और उसके बाद बाकी तीन तो उन तीनों के रेसिप्रोकल्स होते ही हैं। कोसेक क्या होता है, साइन का रेसिप्रोकल, सेक क्या होता है, कॉस का रेसिप्रोकल, एंड कॉट क्या होता है, टेन का रेसिप्रोकल। वन मोर थिंग, यहाँ से अब ट्वेल्थ क्लास वालों को तो पता होगा, इलेवेंथ क्लास वाले यहाँ से सारे एंगल रेडियन में चलेंगे, यहाँ से सारे एंगल क्या चलेंगे, रेडियन में। तो मैं तो सीधे कहूँगा ये पाई बाय टू एंगल, ये एंगल कितना है, पाई बाय टू, आपको पता चल जाना चाहिए पाई बाय टू बोले तो नब्बे डिग्री। फिर कल मैंने कहा भी था कुछ एक एंगल्स जो स्टैंडर्ड एंगल्स होते हैं उनके डायरेक्ट आपको याद करके आने, जैसे पाई बाय थ्री क्या होता है बताओ, सिक्सटी डिग्री है ना, और तीस डिग्री कितना होता है, six, pi by six, and forty five degree कितना होता है, एंड वन एटी डिग्री कितना होता है, पाई, और दो सौ सत्तर डिग्री कितना होता है, आपको क्यों नहीं याद है, कहा था ना कल याद करके आना है। अब आगे, अब जैसे मैं यहाँ पे देखो मैंने क्या लिखा हुआ है, चेक करो, अभी टॉपिक स्टार्ट नहीं किया लेकिन आप चेक करो यहाँ क्या लिखा हुआ है, sine pi by two, cos pi by two. अब आपको पता होना चाहिए साइन नब्बे डिग्री की बात हो रही है, कोस नब्बे डिग्री की बात हो रही है। देखो नीचे क्या लिखा हुआ है, थ्री पाई बाय टू, यहाँ क्या लिखा हुआ है, पाई। हर चीज पाई में चलेगी, आज से जिंदगी पाई में चलेगी, मतलब एंगल की जिंदगी सारी रेडियन में चलेगी, डिग्री को बिल्कुल भूल जाओ।
कल तक आपकी जिंदगी डिग्री तक थी, कल से भी पहले, कल इंट्रोडक्शन किया उस डिग्री से रेडियन में चेंज करने का, और आज एक्सरसाइज भी कर ली कैसे चेंज करते हैं, और आप तो एक साल से रेडियन में घूम ही रहे हो, तो कुल मिला के यहाँ से सारी जिंदगी एंगल्स की दुनिया की रेडियन में ही चलेगी। क्लियर है सारी बात? चलो तो देखें यूनिट सर्किल अप्रोच क्या है। देखो बेटा ये क्या कहता है, आप एक सर्किल बनाओ, यूनिट सर्किल। यूनिट सर्किल पहले मैं रफ बना रहा हूँ, है ना। यूनिट सर्किल क्या होता है, ध्यान से सुनना। यूनिट सर्किल मतलब एक ऐसा सर्किल जिसकी रेडियस एक यूनिट हो, यानी कि एक सेंटीमीटर हो या एक मीटर हो, कोई भी एक यूनिट हो, है ना। वन यूनिट यानी वन सेंटीमीटर की यूनिट भी हो सकती है, वन मीटर, वन किलोमीटर, कुछ भी। तो लेट से एक सेंटीमीटर का मैंने रेडियस का मैंने क्या बना दिया, सर्किल बना दिया। कोई डाउट यहाँ तक? ये एक सेंटीमीटर रेडियस का सर्किल बन गया, बन गया बेटा, कोई डाउट नहीं है यहाँ तक? ओके फाइन। अब इसकी एक आर्क, इस, इसके अंदर सपोज करो मैंने एक रेडियाई के साथ दूसरी रेडियाई भी बना दी, लेट से मैंने, अच्छा एक सर्किल को अपन चार क्वाड्रेंट में डिवाइड करें तो कुछ ऐसे डिवाइड हो जाएगा, ये ऐसे एंड ऐसे हो जाएगा बेटा, ठीक है, ये चार क्वाड्रेंट में डिवाइड हो गया। अब इसके एक बार के लिए फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहा हूं मैं, और उसके बाद फिर बाकी सारे क्वाड्रेंट्स में भी हम मूव होंगे। एक्चुअली पता है मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है कि टेंथ क्लास में हम नब्बे डिग्री पे रुक गए थे। तो जैसे होता है ना कि बाहुबली वन में कटप्पा को किसने मारा था, कटप्पा खान ने बाहुबली को क्यों मारा था, सस्पेंस था, तो बाहुबली टू में वो सस्पेंस क्लियर हुआ, ठीक है ना। लाइक असुर वन में ये हुआ तो असुर टू में वो किलर कौन निकला, तो ये सस्पेंस होता है पार्ट सीजन टू में। तो सीजन वन में नब्बे डिग्री पे अटक गए थे और हम सोच रहे नब्बे डिग्री के बाद क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। अब सीजन टू आ गया, अब नब्बे डिग्री के बाद चल रहे हैं हम, जहां खत्म किया था वहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं कि नब्बे डिग्री के बाद की जिंदगी क्या होती है, Trigonometric Functions कह लो या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कह लो, ठीक है। वन मोर थिंग, कल तक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो थे, आज ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है, तो वो मैं चैप्टर के इंट्रोडक्शन में बता चुका हूं दोनों को, है ना। फिर से सुन लो, फंक्शन क्या है, एक मशीन है जिसमें कुछ इनपुट आता है और कुछ आउटपुट आता है। इनपुट्स क्या क्या ले सकते हो वो उसका सेट कहलाता है डोमेन, आउटपुट्स क्या क्या दे सकते हो उसका सेट कहलाता है रेंज। लाइक मैंने साइन थीटा को एक मशीन मान लिया, छह Trigonometric Functions है तो छह मशीन्स लाया हूं मैं बाजार से। एक पहली मशीन है साइन थीटा, साइन थीटा में मैं जीरो देता हूं तो जीरो आंसर देती है क्योंकि साइन जीरो जीरो होता है। फिर मैं थर्टी डिग्री देता हूं तो वन बाय टू आंसर देती है। तो ये जो इनपुट्स आ रहे हैं ये तो है डोमेन, और जो आउटपुट्स आ रहे हैं वो है रेंज। तो ट्रिग्नोमेट्रिक को भी आज से हम फंक्शन के नजरिए से ही देखेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को। सारे Trigonometric Functions हो गए, sine theta, cos theta, tan theta. अच्छा, अब फंक्शन के, के दुनिया में हम थीटा को नहीं जानते, फंक्शन की दुनिया में हम एक्स को जानते हैं। किसको जानते हैं? एक्स को। लाइक मैंने एक फंक्शन लिखा f x equal to x square plus one, ठीक है ना। लाइक मैंने एक फंक्शन लिखा एफ एक्स इक्वल टू कुछ भी लिख दिया, जैसे वन बाई एक्स, कुछ भी फंक्शन डाल दिया मैंने। तो सिमिलरली मैं एक फंक्शन लिख सकता हूँ f x equal to sine x, लिख सकता हूँ ना? मैं ऐसे फ़ंक्शन में लिख सकता हूँ f x equal to cos x. तो अब मैं थीटा के नजर, थीटा कब सीखते थे अपन? जब अपन उसको रेशियो के नजरिए से देखते थे, है ना? अभी अपन फ़ंक्शन के नजरिए से देख रहे हैं तो फ़ंक्शन के नजरिए से जो Trigonometric Functions हैं उनकी डोमेन थीटा नहीं है, एक्स है। अब आपको एंगल एक्स के रूप में मिल रहा है, जैसे एक्स आपको मिल रहा है तीस डिग्री, एक्स आपको मिल रहा है साठ, पहले थीटा मिलता था तीस डिग्री साठ डिग्री, अभी आपको एक्स मिल रहा है और वहाँ से साइन एक्स का आंसर आ रहा है या कॉस एक्स का आंसर आ रहा है। क्लियर है सारी बातें? चलिए अब वापस आ जाओ एक बार यूनिट सर्किल अप्रोच पे। तो यूनिट सर्किल बन गया साहब, वन सेंटीमीटर इसकी क्या है, रेडियस है, ठीक है। अब कल हमने Class 11th के इंट्रोडक्शन में हमने सीखा था कि एक सेंटीमीटर अगर रेडियस है और एक सेंटीमीटर ही आपकी आर्क की लंबाई है, तो जो एंगल बनता है वो एक रेडियन का बनता है। सीखा था नहीं सीखा था? बोलो। एक सेंटीमीटर ही अगर आपकी रेडियस है और लेंथ ऑफ आर्क भी कितनी है आपकी, एक सेंटीमीटर की है, तो, तो जो एंगल बनता है वो एंगल कितने रेडियन का बनता है, वन रेडियन का बनता है। तो यानी कि ये एंगल अभी कितना है, वन रेडियन का है, ठीक है। अब लेट से ये, ये पॉइंट तो है ओ, ये पॉइंट तो है ओ, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है ओ, ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी। अब मुझे एक चीज बताओ, मेरे को मन में इच्छा हुई कि यार मैं इस ए के और इस बी के कोऑर्डिनेट्स पता करूँ। कोऑर्डिनेट्स सब समझते हो? एक टू डी ग्राफ है, लेट से इसको एक टू डी ग्राफ मान लो, आर पार में खींच देता हूँ, एक्स एक्सिस ये हो गई एंड वाई एक्सिस ये हो गई। तो ओ तो मेरा क्या बोलते हैं इसको, ओरिजिन। तो ओरिजिन के तो मुझे पता है सर जीरो कॉमा जीरो। मुझे ए के और बी के पता करने की इच्छा हो गई कि मैं यार ए के और बी के कोऑर्डिनेट्स पता करने की कोशिश करता हूँ। तो उस पर्पज से मैंने क्या करा, मैंने बी से एक परपेंडिकुलर बनाई। क्या करा मैंने, क्या करा, बी से एक परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर समझते हो, 90 डिग्री की लाइन बनाई। तो जैसे ही मैंने परपेंडिकुलर बनाई, लेट से इसका नाम मैंने डी रख दिया या कुछ भी रख दिया, डी रख दिया, तो ओ बी डी एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। बोलो, तो एक राइट एंगल ट्रायंगल में तो हम ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करना जानते हैं ना, तो इस ट्रायंगल में मैं ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई कर सकता हूँ। तो लेट से ये एंगल अगर थीटा है, ये जो एंगल है ओ पे जो बन रहा है ये थीटा है, तो मुझे बताओ साइन थीटा और कॉस थीटा क्या होगा। अगर ये एंगल थीटा है तो साइन थीटा और कॉस थीटा क्या होगा। अच्छा, अभी अपन एक्स की फॉर्म में पढ़ रहे हैं ना, चलो तो ठीक है, एक्स और एक्स रख देते हैं, भूल गया मैं कि थीटा तो पूछा ही नहीं, अब जो भी है एक्स है। मान लो ये एंगल एक्स है तो साइन एक्स और कॉस एक्स क्या होगा, साइन एक्स और कॉस एक्स क्या होगा बताओ। टेंथ क्लास में पढ़ा है तो हमने साइन एक्स और कॉस एक्स की डेफिनेशन। साइन एक्स की डेफिनेशन क्या होती है, opposite side divided by hypotenuse. So opposite side क्या होती है, बी डी। एक मिनट, कोई ऑनलाइन है क्या?
अपोजिट साइड क्या होती है? बीडी एंड हाइपोटेन्यूज क्या है? टेल मी ओबी और कॉस एक्स की डेफिनेशन के हिसाब से बोलो बेस एडजेसेंट साइड क्या हो जाएगी? ओडी भाई एक्स के सामने वाली साइड बीडी अपोजिट साइड होती है हाइपोटेन्यूज 90 डिग्री के सामने वाली साइड ओबी होती है और जो बच जाती है उसको क्या कहते हैं हम? एडजेसेंट साइड सो कोस का फॉर्मूला क्या होता है? Adjacent side divided by hypotenuse adjacent side क्या है? ओडी डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज वही सेम ओबी अब मुझे यहाँ से बीडी तो नहीं पता, लेकिन मुझे ओबी ज़रूर पता है वन है ना? क्योंकि यूनिट सर्कल बनाया आपने। फिर ये ओडी तो नहीं पता, लेकिन ओबी पता है वन है। तो बीडी बाय वन क्या हो गया? बीडी और ओडी बाय वन क्या हो गया? ओडी समझ गए? तो एक तरीके से बीडी की लंबाई साइन एक्स के बराबर है और ओडी की लंबाई कॉस एक्स के बराबर है। बीडी की लंबाई किसके बराबर है? साइन एक्स कहाँ है बीडी ये रहा। तो इसकी लंबाई किसके बराबर है? टेल मी साइन एक्स और ये जो ओ से लेके डी तक है, इस ये लंबाई किसके बराबर है? कॉस एक्स निकला ना देखो बीडी बराबर साइन एक्स ओडी बराबर कॉस एक्स अब आप कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालते हो? लेट से इस बी पॉइंट के मुझे कोऑर्डिनेट्स निकालना है। तो आप यूँ कितना गए वो सोचते हो? मान लो मैं यूँ दस कदम गया और ऊपर में चार कदम गया तो टेन कॉमा फोर उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे? होंगे? मान लो मैं यूँ चार कदम गया और यूँ छह कदम गया तो फोर कॉमा सिक्स उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे। तो आप यूँ कितना गए चेक करो स्क्रीन पे ओडी कितना गए? कॉस एक्स और ऊपर कितना गए? साइन एक्स भाई यूँ लंबाई कितनी है ये? कॉस एक्स और यूँ ऊंचाई कितनी है ये? Sine x so cos x जाके साइन एक्स गए तो कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएँगे इसके? बोलो। Cos x comma sine x बोलो, समझ आया? यानी कि एक यूनिट सर्किल पे जो पॉइंट मूव कर रहा है। अच्छा। हेलो? हेलो? हाँ? क्लास तो कब की स्टार्ट है? ज्वाइन। दो आइडिया दिए, दोनों में से किसी एक पे ट्राई करो। दोनों में ही नहीं हो रही तो फिर फ़ोन चेंज करके ट्राई करो। पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। यहाँ तो चालू कर रखी है हमने। ठीक है। हाँ। हम्म। ठीक है। तो कॉस एक्स यूँ गया साइन एक्स यूँ गया। यानी कि एक यूनिट सर्किल में वो जो पॉइंट बी है वो मूव कर रहा है ऐसे। अभी फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में मूव करके वो सेकंड क्वाड्रेंट में आ जाएगा, फिर थर्ड में आ जाएगा, फिर फोर्थ में आ जाएगा, ऐसे घूमता जाएगा घूमता जाएगा। तो एक यूनिट सर्किल में जो पॉइंट है जो मूव कर रहा है, वो पॉइंट जब मूव कर रहा है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट तो कॉस एक्स की वैल्यू होती है और उसका वाई कोऑर्डिनेट साइन एक्स की वैल्यू होती है। होती नहीं होती है? उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है? कॉस एक्स की वैल्यू होती है और उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है? साइन एक्स फिर से बताओ एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है? कॉस एक्स की वैल्यू उस पॉइंट के, उस पॉइंट के दो कोऑर्डिनेट्स होंगे, जैसे मान लो फाइव कॉमा फोर है तो कॉस एक्स की वैल्यू फाइव है साइन एक्स की वैल्यू फोर है। समझ गए? वैसे हो नहीं सकती कॉस एक्स साइन एक्स की वैल्यू फाइव एंड फोर एग्जांपल था, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू वन ही होती है उनकी, है ना? ठीक है? जो भी इसके कोऑर्डिनेट्स हैं, उसका एक्स कोऑर्डिनेट तो कॉस एक्स की वैल्यू हो जाएगी और उसका जो वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो साइन एक्स की वैल्यू हो जाएगी। यहाँ तक क्लियर है? क्लियर है? अब मुझे बताओ ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? बताओ ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे?
क्यों साइन एक्स कॉस एक्स क्यों होंगे? एक्स कोऑर्डिनेट तो कॉस एक्स होता है ना। हाँ तो क्या होंगे बताओ? कॉस एक्स और साइन एक्स ठीक है, बिल्कुल होंगे, क्योंकि कोई भी पॉइंट होगा होंगे। लेकिन A point x x axis पे भी तो लाया कर रहा है। तो एक्स एक्सिस पे लाया करने वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालना तो आसान है ना। उसका वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो होता है। तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा बताओ? वाई कोऑर्डिनेट तो चलो ज़ीरो है, क्योंकि एक्स एक्सिस पे लाया होने वाले हर एक पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट तो क्या है? ज़ीरो है। एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? बेटा यूनिट सर्किल है ना तो ओ से लेके ए तक की लंबाई वन सेंटीमीटर है ना, सो वन कॉमा ज़ीरो होगा? होगा? होगा नहीं होगा? चलो अब इधर आ जाओ। लेट से मैं बी से चलते चलते यहाँ पे पहुँच गया, सी पे पहुँच गया। अब सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बताओ देखें। वाई कोऑर्डिनेट तो वन है, क्योंकि ओ से लेके सी तक वन सेंटीमीटर है। एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो है। अरे वाई को एक्सिस पे लाए होने वाले हर एक पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या है? ज़ीरो है। सो ज़ीरो कॉमा वन है। अब आप देखना ध्यान से, इन दोनों को कंपेयर करके आपको पता चल जाएगा। देखना, जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है, ध्यान से बताना, वो कॉस एक्स होता है और जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो साइन एक्स होता है। यहाँ पर भी जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो क्या है? कॉस एक्स है। और जो वाई कोऑर्डिनेट है वो क्या है? साइन एक्स है। ए पर एंगल ज़ीरो डिग्री का है और सी पर एंगल नब्बे डिग्री का है, है या नहीं है? तो ये ज़ीरो डिग्री है और ये भी ज़ीरो डिग्री है और यहाँ पे ये नब्बे डिग्री, अभी मैं चलो आपको सिखाने के लिए नब्बे लिख रहा हूँ, पाई बाय टू लिखूँगा तो कंफ्यूजन ना हो जाए। और साइन भी क्या है यहाँ पे? नब्बे डिग्री है। अब आप कंपेयर करो जरा, कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है, जितनी आपकी दसवीं क्लास की नॉलेज है। साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है, होती है। और इधर आ जाओ, कॉस नब्बे की वैल्यू ज़ीरो होती है और साइन नब्बे की वैल्यू वन होती है। यस और नो? तो ये दो पॉइंट के कोऑर्डिनेट से ये प्रूव हो गया कि अब ये पॉइंट कहीं भी घूमे, इसका एक्स कोऑर्डिनेट तो कॉस एक्स की वैल्यू है और इसका वाई कोऑर्डिनेट साइन, क्योंकि दो पॉइंट पे तो प्रूव हो रहा है ना, भाई ज़ीरो डिग्री पे प्रूव हो रहा है और 90 डिग्री पे प्रूव हो रहा है, that means अब ये कितना भी घूम ले प्रूव होगा, होगा नहीं होगा, क्योंकि मुझे 90 डिग्री के पार चलना था। 90 डिग्री के पार चलने का मतलब है कि फिर 180 डिग्री पे आना, फिर 270 डिग्री पे आना। इन कॉस एक्स और साइन एक्स की वैल्यू मुझे 90 डिग्री के पार भी पता करनी थी, क्योंकि मुझे पता है बाकियों की तो वैल्यू मैं कॉस एक्स साइन एक्स से पता कर लूँगा, बस कॉस एक्स और साइन एक्स की वैल्यू पता चल जाए, क्योंकि टेन एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, sine x by cos x हो जाएगी, और फिर बाकी तीन की तो इन तीन की रेसिप्रोकल है ही सही। बस सर मुझे कॉस एक्स और साइन एक्स की वैल्यू बता दो, नब्बे डिग्री के बाद क्या होती है। तो मैंने पहले जीरो डिग्री और नब्बे डिग्री पे एनालाइज किया, तो मैंने देखा है जो पॉइंट एंगल्स के बीच में घूमता है, जीरो डिग्री नाइनटी डिग्री, ऐसे जो एंगल्स के बीच में जो पॉइंट घूमता है, उस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट ही तो कॉस एक्स की वैल्यू होती है। ये अप्रोच लगाई मैंने, उस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट ही तो क्या होता है, एक्स एक्सिस इसकी कॉस एक्स की वैल्यू होती है, और उस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जो भी होता है वो किसकी वैल्यू होती है, साइन एक्स की वैल्यू होती है। जीरो और नाइनटी पे ये प्रूव हो रहा है, that means हर जगह प्रूव होगा। ठीक है, चलो घूमते घूमते मैं डी पे आ गया।
डी पे आ गया हूँ और फिर वापस घूमते घूमते मैं ई पे भी आ गया हूँ। अब डी के coordinate general in general D के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? कोस एक्स और साइन एक्स के नहीं? ऐसे ही बताओ। ये वन सेंटीमीटर इधर भी है तो माइनस वन कॉमा ज़ीरो होगा। और ई के बताओ, ये वन सेंटीमीटर नीचे भी है, ज़ीरो कॉमा माइनस वन होगा। That means अच्छा डी पॉइंट में मैं 180 डिग्री घूम चुका हूँ तो एक्चुअली ये कॉस 180 डिग्री है है या नहीं है? और ये साइन 180 डिग्री है, है या नहीं है? तो ये लो साहब कॉस 180 साइन 180 की वैल्यू मिल गई आपको। साइन कॉस 180 कितना होता है? Minus one and sine one eighty कितना होता है? ज़ीरो। चलो जी, ये 270 डिग्री है तो ये एक्चुअली आपको कॉस 270 डिग्री की वैल्यू दे रहा है। एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा कॉस एक्स की वैल्यू देता है। और ये जो माइनस वन है, ये साइन 270 डिग्री की वैल्यू भी दे रहा है। समझ गए? क्लियर है? तो कितने एंगल याद हुए? ये 90 डिग्री तक तो कल तक याद थे। अब आ जाओ, साइन 180 डिग्री ज़ीरो, कोस 180 डिग्री माइनस वन। फिर आ जाओ, साइन 270 डिग्री माइनस वन और कोस 270 डिग्री ज़ीरो। सर ये ऐसे थोड़ी कोई ट्रिक है क्या इसको याद करने की? सो ट्रिक ये है कि ज़ीरो डिग्री से जैसे आप 180 डिग्री पे आओगे तो जो आंसर्स इधर आ रहे थे उनके नेगेटिव आंसर्स इधर आएँगे। चेक करो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? देखो वन का नेगेटिव माइनस वन और ज़ीरो का तो कुछ नेगेटिव होता ही नहीं है, ज़ीरो का नेगेटिव ज़ीरो ही। समझ गए? ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री पे आते टाइम इधर जो एंगल्स आ रहे थे ज़ीरो डिग्री पे, उसके नेगेटिव एंगल्स इधर आएँगे। सिमिलरली 90 डिग्री से 270 डिग्री आओगे तो उसके नेगेटिव एंगल्स यहाँ आएँगे। करके देखो आ रहे हैं नहीं आ रहे? ज़ीरो का नेगेटिव नथिंग, ज़ीरो ही रहता है और वन का नेगेटिव माइनस वन। क्लियर है क्या? यहाँ तक क्लियर है क्या? अब मैं जल्दी से ये डिग्रियाँ हटा के और इसकी जगह रेडियन मेजर लिख देता हूँ, क्योंकि जिंदगी आगे किसमें चलनी है, किसमें चलनी है? रेडियन में। तो बताओ फटाफट से, नब्बे डिग्री को रेडियन में क्या लिखते हैं? 270 डिग्री को क्या लिखते हैं? 180 डिग्री को क्या लिखते हैं? ज़ीरो को तो खैर ज़ीरो ही लिखते हैं, ज़ीरो डिग्री बराबर ज़ीरो रेडियन। बोलो 90 डिग्री को क्या लिखेंगे? बोलो pi by two, cos pi by two, sine pi by two. एक सौ अस्सी डिग्री को क्या लिखेंगे? Only pi, cos pi sine pi. दो सौ सत्तर डिग्री को क्या लिखेंगे? Three pi by two. अच्छा सर, घूमते घूमते वापस इस पे आ जाऊँ तो, वापस ए पे आ जाऊँ तो, तो एक तरीके से तो टू पाई कवर कर लिया या 360 डिग्री कवर कर लिया, पर एक्चुअली सर्किल में ही तो घूम रहा हूँ। तो कोई कहे ना कि मुझे बताओ साइन 360 डिग्री, तो आप कहना साइन ज़ीरो डिग्री निकाल ले, क्योंकि पॉइंट तो उसी पे पहुंचाना हूँ मैं, अल्टीमेटली तो उसी पॉइंट पे हूँ ना। कहने के लिए मैं घूम के ए पे आ गया हूँ, लेकिन मैं हूँ तो उसी पे ही। सो टू पाई और ज़ीरो की वैल्यू बराबर होती है, sine zero sine two pi बराबर, cos zero cos two pi बराबर। क्लियर है? तो अभी हमको कितने डिग्री, कितने डिग्रीज पे साइन कॉस की वैल्यू पता चली, किनके बताओ? ज़ीरो पे पता चली, पाई बाय टू पे पता चली, आगे बोलो पाई पे पता चली, थ्री पाई बाय टू पे, and two pi again two pi पे पता चली। किस पर? जब पाँच जगह पे मुझे साइन और कॉस की वैल्यू तो पता चल चुकी है, और साइन और कॉस की पता चल चुकी है तो बाकी चार की भी पता लगाई जा सकती है। टेन की डिवाइड करा के बाकी तीन की इनके रेसिप्रोकल से। सर ये एंगल्स पे ही आती है क्या? अंदर के एंगल्स कहाँ है? लाइक नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में एक सौ पचास डिग्री भी होगा, कुछ अलग अलग एंगल्स भी तो होंगे, उन पे भी तो बताओ। तो ये जो चार पाँच एंगल्स होते हैं इनको कहते हैं क्वाड्रेंटल एंगल्स। क्या कहते हैं इनको? क्योंकि यहाँ पे क्वाड्रेंट बदलता है। इस पे क्वाड्रेंट बदल के फ़र्स्ट से सेकंड आ गया, इस पे क्वाड्रेंट बदल के सेकंड से थर्ड आ गया, इस पे क्वाड्रेंट बदल के थर्ड से फोर्थ आ गया, इस पे फोर्थ से वापस फ़र्स्ट आ गया। सो इनको क्या बोलते हैं? Quadrantal angles. So quadrantal angles पे आपको इनका पत, मतलब पता चला। तो आज की क्लास में we are only concern about quadrantal angles. Quadrantal angles के बाद क्या हुआ था, बीच के कैसे एंगल्स निकालते हैं, ये अलग मुद्दा है, इसको अपन अलग कुछ प्रॉपर्टीज़ वगैरह निकाल के अपन निकाल सकते हैं, वो अपन आगे देखेंगे। अभी मुझे बताओ क्वाड्रेंटल एंगल्स पे किसी को कोई दिक्कत? नो, नो डाउट। अच्छा जी, अब सुनिए ध्यान से, इतना क्लियर है? क्वाड्रेंटल एंगल्स में यानी पाँच एंगल्स पे आपको पता है साइन की और कॉस की वैल्यू पता है, ठीक है। अब आगे सुनिए जरा, मुझे बताओ फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में कोई भी पॉइंट हो, जैसे बी पॉइंट फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में, उसका साइन पॉजिटिव पॉजिटिव रहता है। सेकंड क्वाड्रेंट में कोई भी एंगल है, लेट से यहाँ पे ये पॉइंट बी मान लो यहाँ आ गया, तो इसका साइन क्या हो जाता है?
Negative
नेगेटिव पॉजिटिव। और थर्ड में दोनों, और फोर्थ में, अरे कोऑर्डिनेट्स तो cos x और sin x की वैल्यू है ना, दैट मींस फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में cos x sin x दोनों पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में cos x तो negative sin x positive. Second quadrant में फ़र्स्ट चीज़ तो cos x है और दूसरी चीज़ sin x है ना, तो सेकंड क्वाड्रेंट में cos x negative sin x positive, third quadrant में दोनों ही नेगेटिव, एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव बताओ? कॉस पॉजिटिव साइन नेगेटिव। बोलो फिर से बोलो, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस एंड साइन दोनों पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव?
cos negative और
साइन पॉजिटिव। थर्ड में कौन नेगेटिव कौन पॉजिटिव? दोनों नेगेटिव। एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में कौन नेगेटिव कौन positive?
Cos
Cos positive sine negative. Clear है? अब केवल साइन के नजरिए से देखो साइन कैसे चल रहा है, तो साइन कैसे चल रहा है? Plus plus minus minus. Sine क्या है? वाई कोऑर्डिनेट, तो वाई कोऑर्डिनेट कैसे है चेक करो, plus then plus then minus then minus. तो आपको इस तरीके से याद रखना होगा कि साइन कैसे चलता है, कॉस कैसे चलता है। आपको ये नहीं याद रखना होगा, होगा कि फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में कौन कैसे चलता है और सेकंड क्वाड्रेंट में कौन कैसे चलता है, थर्ड क्वाड्रेंट, उससे कंफ्यूजन होगा। आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन टू क्वाड्रेंट याद रखना पड़ेगा, क्वाड्रेंट टू ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन मत याद करो भाई। ऐसे मत याद रखो कि थर्ड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव है कौन कौन नेगेटिव है। आप तो ऐसे याद रखो साइन कहाँ कहाँ पॉजिटिव है, समझ गए? तो साइन कहाँ कहाँ पॉजिटिव है और कहाँ कहाँ नेगेटिव है, साइन कैसे याद करोगे? प्लस प्लस माइनस माइनस। बोलो साइन का कैसे साइन चलते हैं? Plus plus minus minus. Clear? Cos के कैसे चलते हैं? Plus minus minus plus. Check करो, plus minus then minus then plus. बोलो साइन के कैसे चले थे?
प्लस प्लस माइनस माइनस और कॉस के कैसे चले थे? प्लस माइनस माइनस प्लस ठीक है साइन और कॉस के साइंस याद हो गए चारों क्वाड्रेंट में। यानी कि कॉस अगर आप फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में बैठे हो तो साइन कुछ भी निकाल लो, साइन तीस डिग्री, चालीस डिग्री, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट ज़ीरो से नब्बे डिग्री का होता है, आपका आंसर पॉजिटिव निकल के आएगा। सेकंड क्वाड्रेंट में भी साइन पॉजिटिव है तो यानी नब्बे डिग्री के पार चले जाओगे 120 डिग्री 130 डिग्री, आंसर क्या आएगा उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, आंसर निकल के पॉजिटिव आएगा। अभी तक तो इस आज की क्लास में हम यही देखेंगे कि आंसर निकल के पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, है ना। फिर उसके बाद वो आएगा क्या, वो अपन कल की क्लास में बात करेंगे, ठीक है। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन कॉस कुछ भी निकाल लो 270 और 180 के बीच में जो भी आंसर आएगा वो नेगेटिव आएगा, इस चीज की गारंटी है। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस का आंसर तो पॉजिटिव आएगा, लेकिन साइन का आंसर क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा। यहाँ तक मुद्दा क्लियर है क्या सबको? टेल मी, क्लियर है? कोई डाउट नहीं है? ठीक है, अब आगे की कहानी देखते हैं थोड़ी सी। तो अब आप मुझे बताएँ जरा ध्यान से, अगर मैं नेगेटिव एंगल्स कैसे बनाते हैं, पॉजिटिव एंगल्स तो ऐसे बनाते हैं, नेगेटिव एंगल्स कैसे बनाते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन बनाते हैं। तो मैंने ये जो बी पॉइंट था ना, ये ए से पॉजिटिव साइड मतलब एंटी क्लॉकवाइज साइड डायरेक्शन में ऐसे घूमा था। मान लो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन घूमता, नीचे घूमता लाइक दिस ऐसे, तो ये बी पॉइंट नीचे की साइड ऐसे आ जाता, उसकी बी की सीधे में आ जाता, मान लो ये बी डैश हो गया। तो अब इस बी डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, इस बी डैश के कोऑर्डिनेट्स बताओ जरा क्या होंगे, सोचो। अगर बी के कोऑर्डिनेट्स cos x और sin x हैं, अगर हैं, जो कि हैं, तो बी डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? बी से लेके बी डैश जो स्ट्रेट लाइन बनी बनी वो किसके पैरेलल है? बी से लेके बी डैश एक लाइन बन रही है बी बी डैश, वो किसके पैरेलल है? वाई एक्सिस के। अब वाई एक्सिस के अगर कोई स्ट्रेट लाइन पैरेलल बन रही है तो उसमें एक्स कोऑर्डिनेट सबके बराबर होंगे नहीं होंगे? तो अगर उसका एक्स कोऑर्डिनेट cos x है तो इसका भी तो एक्स कोऑर्डिनेट cos x होगा, होगा नहीं होगा बताओ? होगा ना। उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? cos x हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा बताओ? अच्छा सर वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा? तो वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा सोचो जरा, जितना आप ऊपर गए उतना ही तो नीचे आए हो, तो ऊपर अगर साइन एक्स है तो नीचे माइनस साइन एक्स, तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएँगे? Cos x comma minus sine x. ये चीज समझ में आई? तो इस चीज से पता है क्या बात क्लियर हुई? इस चीज से ये बात क्लियर हुई कि अगर अपन पॉजिटिव एंगल ना लेके नेगेटिव एंगल लेते हैं, जैसे आप कोस 30 डिग्री ना लेके कोस माइनस तीस डिग्री ले लो, या साइन 30 डिग्री ना लेके साइन माइनस तीस डिग्री ले लो, तो क्या डिफरेंस आता है? कॉस में तो कोई डिफरेंस ही नहीं आता। कॉस 30 डिग्री और कॉस माइनस तीस डिग्री बराबर, देखो एक्स कोऑर्डिनेट बराबर निकला ना, कॉस एक्स का कॉस एक्स ही निकला ना, कोस एक्स का कोस एक्स ही निकला नहीं निकला? यानी कि पॉजिटिव एंगल लेने में और नेगेटिव एंगल लेने में कोस को तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ सरल सी भाषा में कि कोस एक्स ले लो या कोस माइनस एक्स ले लो। सेम चीज़ सेम चीज़। कोस तीस डिग्री भी रूट थ्री बाय टू होता है तो कोस माइनस तीस डिग्री भी रूट थ्री बाय टू ही होगा। पर साइन को फ़र्क पड़ता है। साइन क्या होता है? नेगेटिव हो जाता है। तो साइन एक्स, साइन साइन देखो, इधर देखो, साइन ऑफ़ माइनस एक्स करोगे तो वो क्या हो जाएगा? माइनस साइन एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा वो? माइनस क्यों देखो, माइनस एक्स करने का मतलब क्या है? माइनस एक्स करने का मतलब है नेगेटिव एंगल लेना। तो जब आप नेगेटिव एंगल ले रहे हो तो आंसर माइनस साइन एक्स निकल के आ रहा है ना? चेक करो। आ रहा है नहीं आ रहा है? जब आप पॉजिटिव एंगल ले रहे हो तो आंसर साइन एक्स निकल के आ रहा है। लेकिन जब आप नेगेटिव एंगल ले रहे हो तो आंसर क्या निकल के आ रहा है? माइनस साइन एक्स। तो साइन ऑफ़ माइनस एक्स क्या होता है? माइनस साइन एक्स होता है, इसका माइनस साइन बाहर निकल के आ जाता है। जबकि कोस ऑफ़ माइनस एक्स क्या होता है? इसका नेगेटिव साइन निकल के बाहर नहीं आता, ये कोस एक्स के बराबर ही होता है। या फिर इधर से इधर याद कर लो, चलो कंफ्यूजन हो रहा है तो इधर से इधर याद कर लो, इसको माइनस एक्स लिख दो, इसको क्या लिख दो? माइनस एक्स और उधर लिख दो एक्स। यानी कोस ऑफ़ माइनस एक्स तो क्या होता है? कोस एक्स ही होता है, लेकिन साइन ऑफ़ माइनस एक्स क्या होता है? माइनस साइन एक्स होता है। इसको याद करने का एक तरीका और है, पहले तो बताओ अप्रोच से तो याद हुआ क्या? भाई कॉस को अगर आप पॉजिटिव लेके जाओ, नेगेटिव लेके जाओ, डजंट मेक एनी डिफरेंस। तो माइनस एक्स पे अगर कॉस लगाएँगे तो भी वही एक्स पे कॉस लगाने जैसा है। तो कोस ऑफ़ माइनस एक्स और कोस एक्स बराबर है, लेकिन अगर माइनस एक्स एंगल पे अगर आप साइन लगाओगे तो वो साइन एक्स के बराबर नहीं है, उसका आंसर पिछले वाले आंसर का जस्ट नेगेटिव है। अगर ऊपर अगर आप प्लस फाइव जा रहे थे तो नीचे माइनस फाइव जा रहे हो, ठीक है। तो साइन ऑफ़ माइनस एक्स क्या हो जाएगा? माइनस साइन एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? माइनस साइन एक्स हो जाएगा। अब सर और कोई ट्रिक इसको याद रख सके लंबे तो एक फनी सी ट्रिक है, अगर याद रख सको आपकी इच्छा है, ऐसे बुक्स में कहीं भी नहीं है। तो देखो इधर देखो स्क्रीन पे, कॉस को अपन उल्टा करें तो क्या बनता है? ये सॉक। हिंदी में सोखने का मतलब क्या होता है? एब्जॉर्ब करना। तो ये क्या करता है? माइनस साइन को एब्जॉर्ब कर लेता है। So cos of minus x cos x हो जाता है, ठीक है। It absorbs the negativity, angle के अंदर की नेगेटिविटी को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। So cos of minus x क्या हो जाता है? कॉस एक्स ही हो जाता है। पर साइन का ऐसे उल्टा कुछ एब्जॉर्प्शन टाइप का कुछ नहीं है, तो साइन ऑफ़ माइनस एक्स क्या करता है? माइनस साइन को बाहर निकाल देता है, माइनस साइन एक्स हो जाता है। ये बात याद हुई? एक यूनिट सर्किल अप्रोच से बहुत सारी चीजें हम सीखते चले जा रहे हैं। बोलो ये बात याद हुई? ठीक है। अच्छा, पाँच क्वाड्रेंटल एंगल पे आपने साइन और कॉस की वैल्यू तो सीख ली, what about other four trigonometric functions? तो टेन की वैल्यू पता करते हैं। तो मुझे बताओ टेन ज़ीरो, ए पर टेन ज़ीरो है, सी पर टेन पाई बाय टू है, डी पर टेन पाई है, ई पर tan two three pi by two है और ए पर वापस घूम के टेन टू पाई है। तो पहले टेन ज़ीरो की वैल्यू पता करो। तो टेन क्या होता है? साइन डिवाइडेड बाय कॉस, तो यानी कि ज़ीरो डिवाइडेड बाय वन, तो टेन ए क्या होता है? टेन ज़ीरो क्या होता है? ज़ीरो ही होता है। फिर आ जाओ होता है tan pi by two, tan pi by two यानी कि वही साइन डिवाइडेड बाय कॉस, तो वन डिवाइडेड बाय ज़ीरो यानी कि इन्फिनिटी। तो ए सी पर क्या आंसर आ जाएगा? मतलब यहाँ पे तो देखो टेन ज़ीरो की वैल्यू क्या निकल के आई? ज़ीरो निकल के आई, और ये टेन पाई बाय टू की वैल्यू क्या निकल के आई बोलो?
इन्फिनिटी, ठीक है, one divided by zero infinity होगा। इधर आ जाओ, टेन पाई पे क्या वैल्यू होती है, पाई पे टेन की क्या वैल्यू होती है, वही साइन डिवाइडेड बाय कॉस करो तो zero divided by minus one again zero आ जाएगा। और tan three pi by two पे चेक करो, अभी अपन क्वाड्रेंटल एंगल पे ही चेक कर रहे हैं ओनली एंड ओनली, है ना। Tan three pi by two क्या हो जाएगा, वही साइन डिवाइडेड बाय कॉस हो जाएगा, तो minus one divided by zero, नीचे जीरो आएगा तो वही इन्फिनिटी, और वापस घूम के आ जाओ टेन टू पाई, तो टेन टू पाई पे भी यही सेम रहेगी, टेन टू पाई के लो या टेन जीरो के लो वही जीरो रहेगी। सो साइन कॉस टेन तीन याद हुए, अब अगले तीन याद करवाने की जरूरत है क्या, इन्हीं के तो रेसिप्रोकल्स हैं, इन्हीं के तो रेसिप्रोकल तो कर दोगे ना, उल्टा ही तो करना है आपको, जस्ट रिवर्स। तो बताओ यहाँ तक सारी बातें क्लियर है क्या, बोलो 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 बोलो। तो फिर ग्राफ्स की बात करूँ sine cos tan cosec sec cot की, ठीक है। चलो तो अब अपने को इसमें नोट क्या करना है, इसको डिलीट कर रहा हूँ मैं, है ना, इसको डिलीट कर रहा हूँ। अब अपने को नोट क्या करना है, यही सारी चीजें नोट करनी है। अभी थोड़ी रफली बताई तो सबसे पहले तो आपको एक ये यूनिट सर्किल ड्रॉ करना है। ये दिख रहा है आपको यूनिट सर्किल, थोड़ा बड़ा कर दूं, ये लो, हम्म, ये यूनिट सर्किल ड्रॉ करना है। देखो इसमें क्या क्या चीजें नोट करनी है। सबसे पहले तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स वन कॉमा जीरो है, इसके जीरो कॉमा वन है, इसके माइनस वन कॉमा जीरो है और इसके जीरो कॉमा माइनस वन है, ठीक है। यही कॉस एक्स और साइन एक्स है। ये पी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट कॉस एक्स है और एक्स वाई कोऑर्डिनेट क्या है, साइन एक्स है। कैसे पता चला सर, क्योंकि ये लंबाई साइन एक्स है और ये लंबाई लिखी हुई नहीं है, पर ये लंबाई क्या है, कॉस एक्स, वहां पे जगह नहीं थी लिखने की, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, इधर की साइड चलना तो एक्स चलना है और इधर की साइड चलना माइनस एक्स चलना है। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलने का मतलब क्या है, माइनस एक्स चलना, ऊपर की साइड चलने का मतलब क्या है, एक्स चलना। और क्योंकि आपने यूनिट सर्कल बनाया तो ये हाइपोटेन्यूज एक यूनिट की है, एक सेंटीमीटर की, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पे ये कॉस जीरो है और ये साइन जीरो है, यानी कॉस जीरो की वैल्यू वन है, साइन जीरो की वैल्यू जीरो है, अंडरस्टूड है। यहाँ पे ये कॉस पाई बाय टू है और ये साइन पाई बाय टू है, अंडरस्टूड है। यहाँ पे ये कॉस पाई है और ये साइन पाई है, अंडरस्टूड है। और यहाँ पे ये cos three pi by two है और ये साइन थ्री पाई बाय, यानी कुल मिला के एक्स कोऑर्डिनेट तो है हमारा कॉस एक्स की वैल्यू एंड वाई कोऑर्डिनेट है हमारा साइन एक्स की वैल्यू। सिंपल से ये यूनिट सर्कल ड्रॉ हो जाएगा। उसके बाद जो कैलकुलेशन मैंने आपको बताई ना यहाँ पे राइट एंगल ट्राइंगल वाली, ये वाली, ये कैलकुलेशन बताई ट्राइंगल पी ओ क्यू में, वो की वही कैलकुलेशन आपको इसमें नोट डाउन करनी है। तो मैं स्क्रॉल कर देता हूँ। देखो ओपी को हमने मान लिया कि जीरो रेड, कहाँ गया, हाँ एक मिनट, ओपी को हमने मान लिया कि जीरो रेडियन का एंगल बनाता है positive side of X axis. Positive side of X axis का मतलब क्या होता है, एक्स एक्सिस की दो साइड है, ये साइड है पॉजिटिव साइड और ये साइड है नेगेटिव। तो अभी अपन फर्स्ट क्वाड्रेंट से स्टार्ट कर रहे थे, तो positive side of X axis के साथ मान लो ये ओपी है, वो एक्स रेडियन का, सॉरी ओपी ये है, है ना, ये ओपी है, ये मान लो जीरो रेडियन का एंगल बनाता है with the positive side of X axis in a unit circle. So angle P OP है कहाँ, वैसे गलत तो नहीं लिखा ये ओपी, ओपी तो एक्स रेडियन का एंगल बनाता है, गलत लिखा हुआ है, इसको ज़ीरो रेडियन नहीं लिखना अपने को। इधर स्क्रीन पे देखो प्रियांशु, ये ओपी है, ये ओपी है, positive side of X axis का कितने रेडियन का एंगल बना रहा है, एक्स रेडियन का एंगल बना रहा है। अभी अपन एंगल रेडियन में ही चला रहे हैं, तो यहाँ ज़ीरो ना लिख के एक्स लिख दीजिएगा आप, है ना, एक्स रेडियन का एंगल बना रहा है, ठीक है। ज़ीरो रेडियन का एंगल तो ये बना रहा है ओ क्यू, ओ क्यू जो है एक्स एक्स एक्सिस के साथ ज़ीरो रेडियन का एंगल बना रहा है। ये ओपी जो है कितने रेडियन का एंगल बना रहा है, एक्स रेडियन का बना रहा है। ये 90 90 यानी कि पाई बाय टू बना रहा है, ये पाई बना रहा है, ये फिर थ्री पाई बाय टू बना रहा है और ये वापस टू पाई बना रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो अभी अपन इस लाइन की बात कर रहे हैं, तो ये एक्स रेडियन का एंगल बना रहा है, तो angle P Q O ninety degree हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, P Q O ninety degree हो गया। इसमें ट्रिग्नोमेट्री, सरल सी ट्रिग्नोमेट्री जो अपन ने दसवीं क्लास में सीखी थी उसको अप्लाई करी हमने, ठीक है। तो ओ पी वन यूनिट है, ओ क्यू और पी क्यू पता करना है, तो कॉस एक्स की वैल्यू हो गई ओ क्यू और साइन एक्स की वैल्यू हो गई पी क्यू, जैसे अभी मैंने रफली करके बताया था। तो ओ क्यू क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट, और पी क्यू क्या है, वाई कोऑर्डिनेट। तो एक तरीके से उस पॉइंट के जो X coordinates and Y coordinates आ गए, कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट पी क्या आ गए finally, cos x comma sine x आ गए। आ गए क्या, आ गए। अब फिर एक टेबल तैयार करिए मैंने क्वाड्रेंटल एंगल्स पे, only and only quadrantal angles, ठीक है। अच्छा, क्वाड्रेंटल एंगल्स के अलावा ज़ीरो से पाई बाय टू के बीच में, ज़ीरो से पाई बाय टू के बीच में इतने पार्ट तो हमारा क्लास टेंथ में कवर था, तो वो भी कॉपी पेस्ट कर दिए। क्वाड्रेंटल एंगल कौन कौन से हैं, zero, pi by two, then pi, then three pi by two and then two pi. ये पाँच तो क्वाड्रेंटल एंगल से जहाँ क्वाड्रेंट बदलता है, लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर के स्टैंडर्ड एंगल्स भी तो याद है ना हमको, तीस पे, साठ पे और पैंतालीस पे, तो वो भी मैंने इस टेबल में शामिल कर दिए हैं ताकि वो भी क्लास टेंथ का रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। अब ये पार्ट तो क्लास टेंथ का है, बताओ है या नहीं, यहाँ से लेके और यहाँ तक बताओ है या नहीं। इसके आगे अपने को सीखना था, ठीक है। तो अभी अभी हमने देखा था कि साइन पाई क्या आया था zero, then sine three pi by two क्या आया था minus one, and then sine two pi क्या आया था ज़ीरो आया था। फिर कॉस पाई क्या आया था minus one, cos three pi by two क्या आया था ज़ीरो। बस वो एंगल्स जो वहाँ पे आ रहा था ना वैल्यू, उसको बस मैंने एक टेबल में डाल दिया है ना। और कॉस टू पाई क्या आया था वन। और टेन को कैसे निकालते हैं, साइन डिवाइडेड बाय कॉस करके निकालते हैं। सो यहाँ पे क्या आया था ये वन डिवाइडेड बाय ज़ीरो यानी कि infinity, zero divided by minus one यानी zero, minus one divided by zero. अब देखो minus one divided by zero को इन्फिनिटी नहीं लिख सकते, माइनस इन्फिनिटी लिखेंगे क्योंकि माइनस साइन है ना, तो माइनस साइन को इग्नोर नहीं कर सकते। दो तरह की इन्फिनिटी होती है, एक पॉजिटिव साइड ऑफ इन्फिनिटी होती है और एक नेगेटिव साइड ऑफ इन्फिनिटी होती है। तो minus one divided by zero को minus infinity and then zero divided by one को zero. So sine cos tan के इन एंगल्स पे आपको वैल्यूज याद हुई क्या, या याद हो सकती है क्या आज की तारीख में, साइन कॉस टेन की इन एंगल्स पे क्वाड्रेंटल प्लस जो क्लास टेंथ की थी वो तो याद होनी ही चाहिए, वैसे भी होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर है। अच्छा अब सुनो, इधर देखो मेरी तरफ, अभी जीरो पे है, पाई बाय टू पे आ गए, पाई पे आ गए, then three pi by two पे आ गए एंड then to पाई पे आ गए, टू पाई पे आ गए। अब एक बार और घूम गया मैं, तो थ्री पाई, फिर एक बार और घूम गया फोर पाई, फिर एक बार और घूम गया फाइव पाई, फिर एक बार और घूम गया six pi, seven pi, eight pi, nine pi, ऐसे चलता जाएगा, मानते हो? मानते हो कि नहीं मानते हो ऐसे चलता जाएगा? तो आप मानते हो हर टू पाई के बाद एंगल्स की वैल्यू रिपीट होगी, Trigonometric Functions की वैल्यू रिपीट होगी? होगी हर टू पाई के बाद, एक चक्कर पूरा हो जाएगा टू पाई के बाद। तो इधर देखो टेबल में क्या लिखा है, ये जो वैल्यू है साइन की, कॉस की, टेन की, ये केवल और केवल पाई बाय टू पे नहीं है, ये फाइव पाई बाय टू पे भी है, क्योंकि पाई बाय टू में two by two pi add करो, फाइव पाई बाय टू आएगा दो पाई चक्कर के बाद। और जरूरी नहीं है पॉजिटिव साइड, हम नेगेटिव साइड भी ऐड कर सकते हो, माइनस टू पाई। मैं नेगेटिव साइड चलने का मतलब क्या हो जाएगा, minus two pi. So pi by two में अगर आप माइनस टू पाई चलो तो भी तो वही आएगा minus three pi by two. तो ये जो वैल्यूज आ रही है ये पाई बाय टू पे भी आएँगी, फाइव पाई बाय टू पे भी आएँगी, minus three pi by two पे आएँगी, और पता नहीं कितनों पे आएँगी। चक्कर चलाते चलो, पॉजिटिव साइड चलाते चलो तो two pi two pi add करते चलो, पॉजिटिव साइड मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन चलते जाओ तो two pi two pi add करते जाओ, और नेगेटिव साइड चलो that means clockwise direction चलो तो two pi two pi minus करते जाओ। तो ये वैल्यूज इन सब पे आएँगी, आएँगी। Then ये वाली वैल्यूज देखो पाई पे नहीं आएँगी, टू पाई और ऐड करो थ्री पाई पे भी आएँगी, टू पाई और ऐड करो फाइव पाई पे भी आएँगी, टू पाई और ऐड करो सिक्स पाई पे भी आएँगी, मतलब सेवन जो भी आ रहा है five pi seven pi nine pi, इन सब पे आएँगी ये वैल्यूज। और माइनस भी कर सकते हो आप, उल्टी साइड चलने का मतलब क्या है, माइनस। उल्टे का मतलब तो समझ गए ना आप? देखो एक बार स्क्रीन पे देखो, ये उल्टे में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो, लेट से अगेन ये यूनिट सर्किल है, ठीक है, अभी मैं यहाँ हूँ, अभी मैं यहाँ हूँ, है ना, जीरो पे हूँ, ठीक है। मैंने कहा माइनस पाई चलो, कैसे चलोगे? माइनस पाई, पाई क्या होता है, पाई यानी 180 डिग्री चलना होता है, तो माइनस पाई मतलब उल्टी दिशा में 180 डिग्री चलो, तो घूम के यहाँ जाओगे, इधर आ जाओगे, ये माइनस पाई होगा नहीं होगा? तो सीधी डायरेक्शन में ये क्या होता है, प्लस पाई। तो आप मानते हो प्लस पाई चलना या माइनस पाई चलना एक ही बात है, एक ही जगह पूछेंगे, मानते हो? प्लस पाई चलना और माइनस पाई चलना एक ही बात है। टेबल में देखो, टेबल में देखो पाई और माइनस पाई पे सेम वैल्यूज है। किसी ने कहा तीन पाई चलो, तो तीन पाई कैसे चलोगे, pi two pi three pi, वापस उस पाई वाली जगह पे ही पहुँचे। तो पाई चलना या थ्री पाई चलना भी एक ही बात है, है या नहीं है बताओ? अच्छा, किसी ने कहा माइनस पाई बाय टू चलो, यानी पाई बाय टू चलने का मतलब होता है एक क्वाड्रेंट कवर करना, 90 डिग्री चलना। तो प्लस पाई बाय टू तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन था, लेकिन मैंने क्या कहा माइनस पाई बाय टू चलो, तो माइनस पाई बाय टू ऐसे चलोगे, चेक करो लाइक this, यहाँ पे आके अटकोगे, माइनस पाई बाय टू है या नहीं है ये? तो माइनस पाई बाय टू चलना पॉजिटिव साइड में थ्री पाई बाय टू चलना है या नहीं है? तो थ्री पाई बाय टू और माइनस पाई बाय टू पे वैल्यू सेम है, चेक करो कहाँ है, ये रही पाई बाय टू और minus three pi by two, या उल्टा कर लो, इसके आगे माइनस लगा लो, उसको प्लस कर दो, ठीक है, क्लियर है। टू पाई चलना, फोर पाई चलना, ये सब सेम है। माइनस टू पाई चलना, वो तो वापस उधर ही आ रहे हो। यानी कि टू पाई जोड़ने से और टू पाई घटाने से कोई फर्क नहीं है पड़ता। टू पाई जोड़ते चलो वही सेम वैल्यूज रिपीट होती जाएँगी, या टू पाई घटाते जाओ तो भी वही वैल्यूज रिपीट होती जाएँगी। क्लियर है? तो इस टेबल तक का काम क्लियर है क्या? बोलो, इस टेबल तक का काम क्लियर है क्या? अच्छे से रीड आउट कर लो, बोलो क्लियर है? कब तक याद हो सकती है टेबल? सृष्टि आपको याद है? Only and only I am talking about quadrantal angles, बीच के तो अभी बात ही नहीं करी। सो क्लियर है क्या सृष्टि, यहाँ तक की याद है आप लोगों को? कब तक याद हो सकती है? हो जाएँगी आज, क्योंकि आगे का कुछ समझ नहीं आएगा अगर ये समझ नहीं आया तो, है ना। चलो तो नेक्स्ट टॉपिक देखो क्या है। अब इन क्वाड्रेंट्स में जो अभी मैंने साइन याद करवाया ना, plus plus minus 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 plus, वो कैसे याद करते हैं, वो उसको याद करने का तरीका क्या है ना। तो उसको याद करने का तरीका एक शॉर्टकट है, एक्रोनिम है। सृष्टि आपने तो सुना होगा ए एस टी सी, सुना है क्या? A S T C, A S T, वैसे मैंने बता चुका हूं इधर plus plus, then cos negative sine positive, then दोनों नेगेटिव, एंड then ये तो अप्रोच की बात हो गई। अब डायरेक्ट कैसे याद रखें तो एक कोड वर्ड बनाया हुआ है, एक्रोनिम बोलते हैं इसको, मतलब शॉर्टकट बनाया हुआ है, that means A S T C. A का मतलब होता है, ए एस टी सी का फुल फॉर्म होता है all students of tenth class, all students of tenth class. So A for all, S for students. आपको अगर नहीं पसंद आया तो कुछ और बना लेना, ये तो ब-, अब बच्चों ने बनाया हुआ तरीका है एक तरीके से, और फेमस हो गया तो आजकल टीचर भी बताने लग जाते हैं। ठीक है, जैसे अपन ने टेंथ में वो सीखा था ना, P B P Y H S B, Pakistan भूखा प्यासा जो भी अपन बनाते थे, है ना, तो वो सब भी क्या है, बुक्स में थोड़ा ना गिवन है, पर वो बनाते बनाते बच्चों ने बना लिया, फेमस हो गया, वायरल हो गया, वायरल हो गया तो टीचर भी पढ़ाने लग गए, बस वही बात है ना, टेंथ क्लास। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, सुनना ध्यान से। ए फॉर ऑल, ये तो all students of tenth class तो एक्रोनिम याद करने का तरीका है, लेकिन इसको Trigonometric Functions में चेंज करो तो ए फॉर ऑल। अच्छा एक चीज मुझे बताओ, अगर मैं किसी चीज का रेसिप्रोकल करूं तो उसका साइन बदलता है क्या? जरूरी नहीं है, यानी बदल भी सकता है। माइनस फाइव का रेसिप्रोकल करो तो साइन बदला क्या? पहले भी नेगेटिव था, आज भी नेगेटिव है। माइनस थ्री बाय सेवन का रेसिप्रोकल करो, माइनस सेवन बाय थ्री। तो रेसिप्रोकल करने से कभी भी साइन, यानी कि जो साइन कोस टेन के साइंस हैं वही इनके रेसिप्रोकल्स के साइन है, कॉस एक्स सेक कॉट, मानते हो? फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन जैसे रिएक्ट करेगा कॉसेक भी वैसे रिएक्ट करेगा, क्योंकि उसी का रेसिप्रोकल है। रेसिप्रोकल करने से साइन, मतलब साइन का मतलब है प्लस माइनस का साइन नहीं बदलता। कॉस थीटा का या कॉस एक्स का रेसिप्रोकल होता है सेक एक्स, तो कॉस एक्स तीन चार क्वाड्रेंट में जैसे रिएक्ट कर रहा है सेक एक्स भी वैसे रिएक्ट करेगा। और टेन एक्स का रेसिप्रोकल कौन है? Cot x, so tan x जैसे रिएक्ट कर रहा है कॉट एक्स भी वैसे रिएक्ट करेगा। यहाँ तक बातें क्लियर है क्या? यहाँ तक ये चीज क्लियर है सबको? तो इसका मतलब है ए फॉर ऑल, एस फोर होता है साइन एस फोर क्या होता है? अब साइन का रेसिप्रोकल कोसेक जो होता है वो भी साइन की तरह ही चलेगा। अभी अभी मैंने बताया कि रेसिप्रोकल करने से साइन नहीं बदलता। तो साइन एंड कोसेक लिख सकता हूँ मैं इसमें। साइन ऑब्लिक कोसेक्स या sine and cosec T for tan तो टेन का रेसिप्रोकल भी साथ में ही चलेगा। साइन अभी केवल साइन की बात हो रही है। भाई पॉजिटिव नेगेटिव साइन की बात हो रही है। ये एएसटीसी कोड केवल साइन याद करने का कोड है और कोई याद करने का कोड नहीं है। बाकी ज़रूरी नहीं है कि टेन और कोड साथ में ही चलेंगे, टेन कोड के अलग भी चलेगा। अभी डोमेन रेंज तो आज शायद कवर ही नहीं कर पाएँगे। डोमेन एंड रेंज में टेन की रेंज और डोमेन अलग है, कॉट की अलग है, तो बाकी चीज़ें सेम नहीं है। ये केवल साइन पॉजिटिव या नेगेटिव साइन याद करने का तरीका है ना एएसटीसी। सो टेन के साथ क्या चलेगा उसका reciprocal cot and then C for बताओ क्या बचा, कॉस, तो कॉस का रेसिप्रोकल सेक। यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है क्या? ये तो है फ़र्स्ट क्वाड्रेंट, ये है सेकंड क्वाड्रेंट, ये है थर्ड क्वाड्रेंट, ये है फोर्थ क्वाड्रेंट। ये क्या बताया मैंने? फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में all positive, sine cos tan cosec sec cot. Second quadrant में साइन और कॉसेक पॉजिटिव, बाकी चार नेगेटिव। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव, बाकी चार नेगेटिव। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। अब आप खुद सोचो, टेन का थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस माइनस साइन मिल रहा था, बोलो, तो टेन निकालने के लिए डिवाइड कराता हूँ तो माइनस को माइनस से डिवाइड करा के प्लस आएगा। सो टेन थीटा या टेन एक्स जो होगा वो थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होगा और उसका रेसिप्रोकल कॉट एक्स भी पॉजिटिव होगा, बाकी सब क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। चलो इधर आओ, कॉस और सेक, कॉस और सेक फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव और पॉजिटिव है और बाकी सब फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव। तो मुझे बताओ फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव है? सारे। सेकंड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव है? साइन और कॉसेक एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स जो है। थर्ड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव है? बाकी सब फिर नेगेटिव है, ये भी याद रखना है ना, ये दोनों पॉजिटिव है, ऐसे मत याद रख लेना कि ये दोनों नेगेटिव है बाकी सब पॉजिटिव है, रूल पूरा याद करना है ना, ये दोनों पॉजिटिव बाकी सब नेगेटिव। अच्छा फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक, कोसेक नहीं, कॉस और सेक पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। अब अगेन ये कोड तो मुझे क्वाड्रेंट टू फ़ंक्शन याद दिला रहा है, जबकि मैंने आपको अभी अभी क्या कहा, आपको फ़ंक्शन टू क्वाड्रेंट याद होना चाहिए। आपको ये याद होना चाहिए साइन कहाँ कहाँ पॉजिटिव है कहाँ कहाँ नेगेटिव, आपको ये याद होना चाहिए कॉस कहाँ कहाँ पॉजिटिव है कहाँ कहाँ नेगेटिव, आपको ये याद होना चाहिए टेन कहाँ कहाँ पॉजिटिव है कहाँ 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 नेगेटिव है, कोसेक के लिए भी सेक के लिए भी कॉट के लिए भी। तो आपको तो ऐसे याद होना चाहिए ना, या एटलीस्ट तीन के लिए तो याद होना चाहिए, बाकी तीन तो रेसिप्रोकल्स हैं, सेम चलते हैं। तो कैसे याद करें, तो मैंने दो का तो याद करवा दिया है, साइन का क्या याद करवाया था, प्लस प्लस माइनस माइनस, ठीक है, कॉस का क्या याद करवाया, प्लस माइनस माइनस प्लस, और टेन सबसे सरल है, अल्टरनेट चलता ही है, एक छोड़ के एक, प्लस माइनस प्लस माइनस, बोलो प्लस माइनस प्लस माइनस। तो ये चीज तो क्लियर है, कोई भी Trigonometric फ़ंक्शन हो, दो क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, दो में नेगेटिव है। कोई भी Trigonometric फ़ंक्शन ऐसे नहीं चल सकता कि तीन में पॉजिटिव एक में नेगेटिव चले, ठीक है। तो दो में पॉजिटिव दो में नेगेटिव, बोलो साइन के साइन बोलो, साइन फ़ंक्शन के साइन बोलो, चारों क्वाड्रेंट और उसका उल्टा कोसेक कोसेक के भी यही चलेंगे plus plus minus minus then उसके बाद आ जाओ कॉस और उसका उल्टा सेक मतलब उल्टे का मतलब रेसिप्रोकल ठीक है कॉस और सेक के साइंस बोलो। Plus minus minus plus then फिर आखिरी में क्या हो जाए टेन और कॉट उसके साइन बोलो अल्टरनेट चलेंगे। Plus minus plus minus plus minus plus minus done sine का मुद्दा क्लियर है? ये क्वाड्रेंट की बात है। ये किसकी बात है? क्वाड्रेंट जहाँ पे क्वाड्रेंट बदल रहा है क्वाड्रेंटल एंगल वहाँ पे तो मैंने एग्जैक्ट वैल्यू याद करा दी है। तो अब तक मैंने आपको क्या याद करवाया है? छह Trigonometric Functions के चार क्वाड्रेंट के साइंस प्लस क्वाड्रेंटल एंगल्स पे उनकी exact value including sines sine के साथ एग्जैक्ट वैल्यू भी याद करवा दी मैंने। ठीक है? और अंदर के सर, अंदर की वैल्यूज़ का भी याद कराओगे, अंदर की वैल्यूज़ निकालनी पड़ेगी, पर अंदर के साइंस मैंने याद करा दी। भाई वैल्यू क्या आएगी वो नहीं पता, पर नेगेटिव आएगी पॉजिटिव वो पता है आपको। डन क्लियर तो इतना ही करेंगे। अब इसमें नोट क्या करना है? बाकी अब ग्राफ्स अगर शुरू करेंगे तो आज खत्म नहीं कर पाएँगे और बहुत ज्यादा हेक्टिक हो जाएगा। अब सबसे मेन चीज तो अब रह गई, ये तो केवल और केवल अपन ने यूनिट सर्कल अप्रोच को स्टडी किया है। अब मेन चीज क्या है? छह Trigonometric Functions की डोमेन, रेंज और ग्राफ, जो स्टार्ट किया था ना जहाँ से मुद्दा, वही नहीं हो पाया। <laughs> ठीक है, इसमें आपको क्या क्या नोट करना है इस टेबल के बाद देखो आज की तारीख में देखो एक चीज और कि एक्स एक्सिस पे कोई भी एंगल लाए करेगा, कोई भी एंगल, ठीक है, उसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा और वाई कोऑर्डिनेट का मतलब होता है साइन एक्स। तो एक्स एक्सिस पे कोई भी लाए करे किसी भी पॉइंट पे साइन एक्स जीरो होगा। एक्स एक्सिस पे कोई भी पॉइंट होगा उसमें साइन एक्स की वैल्यू क्या होगी? जीरो। तो एक्स एक्सिस पे कहाँ कहाँ कौन कौन से एंगल्स होते हैं बताओ? एक्स एक्सिस पे कौन कौन से एंगल्स होते हैं बोलो? एक्स एक्सिस पे कौन कौन से एंगल्स लाए कर सकते हैं? जीरो, देन पाई और माइनस पाई और थ्री पाई और इनफाइनाइट एंगल से चक्कर घुमाते जाओ, pi minus pi, three pi, minus three pi, five pi. तो इन सब एंगल्स पे साइन एक्स की वैल्यू जीरो है, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे लाया कर रहा है और एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है और वाई कोऑर्डिनेट ही साइन एक्स है। तो देखो क्या लिखा मैंने, वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, दैट मीन साइन एक्स की वैल्यू जीरो है, यानी कि एक्स की वैल्यू एन पाई ले लो। अब एन पाई क्यों लिए सर आपने? तो क्या लिए जाओगे क्या one pi, three pi, five pi, minus pi, infinite लिए जाओगे क्या? तो आप मैंने क्या लिख दिया एन पाई, एन कोई भी इंटीजर ले लो, take any integer, take any integer. समझ में आएगी बात? क्लियर है? One two three four five six seven eight nine ten minus one minus two minus three minus four minus five, कोई भी एन इंटीजर ले लो, एन पाई पे आप सॉल्व कर लो, वहाँ पे साइन एक्स की वैल्यू जीरो है। तो आप ऐसे याद रख सकते हो साइन एन पाई जीरो होता है, कैसे याद रखोगे? साइन एक्स ज़ीरो कब होता है? जब एक्स एन पाई होता है, जहाँ पे एन कोई भी इंटीजर है तो आप क्या याद रख सकते हो? साइन एन पाई हमेशा क्या होता है? ज़ीरो होता है, जहाँ पे एन कोई भी इंटीजर है। चलो, अब कॉस के लिए याद करो कि कोई भी एंगल अगर वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो है, और एक्स कोऑर्डिनेट कुछ नहीं होता सर, कॉस एक्स ही होता है, यानी कॉस एक्स ज़ीरो है। अब वाई एक्सिस पे लाए होने वाले एंगल्स को कैसे कोड करें? जैसे एक्स एक्सिस पे लाए होने वाले एंगल्स को तो हमने कोड कर लिया एन पाई से। किससे कोड कर लिया हमने? एन पाई से। तो वाई एक्सिस पे कौन कौन से एंगल्स लाए कर रहे हैं बताओ मुझे, बोलो, बोल के बताओ एक आध तो। वाई एक्सिस पे कौन कौन से एंगल्स लाए कर रहे हैं? जैसे ऊपर ऊपर सबसे पहला एंगल क्या है? पाई बाय टू, फिर नीचे वाला क्या है? फिर चक्कर घुमाते जाओ, जैसे दो पाई और जोड़ दो तो फाइव पाई बाय टू, फिर चक्कर एक और बार घुमा दो, दो पाई और जोड़ दो, सेवन पाई बाय टू। अच्छा नेगेटिव भी चलो, नेगेटिव चला तो मैं माइनस पाई बाय टू, और नेगेटिव दो पाई और नेगेटिव चलो तो minus three pi by two, फिर minus five pi by two. अब सर ये सारे क्या बोलते ही जाएँ क्या? इनका कोड वर्ड बताओ। तो कोड वर्ड सुनो ध्यान से, सब में पाई बाय टू आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, बोलो, आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। बचा क्या इसके अलावा? बचा क्या? इधर तो बचा वन, इधर बचा थ्री, इधर बचा फाइव, इधर बचा सेवन, इधर क्या बचा? माइनस वन, इधर क्या बचा? माइनस थ्री, इधर क्या बचा? माइनस। किस टाइप के नंबर हैं? One three five seven minus one minus three minus five, क्या है? ऑड नंबर सही है। क्या है? और याद रखना ज़िंदगी में ऑड नंबर्स लिखने का तरीका क्या होता है? टू एन प्लस वन। क्या होता है? देखो इधर देखो स्क्रीन पे, टू एन प्लस वन में एन कुछ भी ले लो, ये ऑड नंबर निकल के आएगा। एन इंटीजर मतलब कुछ भी लेने का मतलब कोई भी इंटीजर ले लो, जैसे ज़ीरो एक दो तीन चार पाँच छह, जैसे एन की वैल्यू ज़ीरो ली तो ज़ीरो प्लस वन वन आया, एन की वैल्यू वन ली तो टू प्लस वन थ्री आया, एन की वैल्यू टू ली तो टू टू जा फोर प्लस वन फाइव आया, एन की वैल्यू माइनस वन ली तो minus two plus one minus one आया। तो सारे ऑड नंबर्स मिलते जा रहे हैं। तो ऑड नंबर्स लिखने का तरीका क्या होता है बोलो? टू एन प्लस वन। और इवन नंबर लिखने का तरीका क्या होता है? Two n, simply two n. दुगना कर दो किसी का भी तो वो इवन नंबर ही बनेगा, किसी भी नंबर का दुगना करो, जैसे चार का तीन का दुगना किया छह, इवन नंबर मिला, चार का दुगना करो आठ, इवन नंबर मिला, माइनस एक का दुगना करो माइनस दो, इवन नंबर मिला, ज़ीरो का दुगना करो ज़ीरो, ज़ीरो भी इवन नंबर है। ठीक है, तो आज से एक चीज, दो चीजें ये याद रखना कि इवन नंबर बोले तो टू एन और ऑड नंबर बोले तो टू एन प्लस वन। तो मैं क्या कहूँगा यहाँ पे पाई बाय टू के आगे आप एक तीन पाँच सात यानी इवन नंबर्स रखो, और इवन नंबर्स रखने का मतलब क्या होता है? टू एन प्लस वन यानी two n plus one multiply by two pi by two. इस एंगल पे, इस एंगल पे कॉस एक्स हमेशा ज़ीरो होगा। इस टाइप का कोई भी एंगल हो, एन कुछ भी ले लो अब यहाँ पे आप, इस टाइप का कोई भी एंगल होगा, इस टाइप का एंगल कौन कौन से होंगे? Pi by two, three pi by two, five by two, seven by, ये यही इस, इस टाइप के एंगल्स हैं। और कुछ भी रख लो, कॉस एक्स यहाँ पे ज़ीरो आएगा, और एन पाई टाइप के जितना एंगल्स हैं उस पर साइन एक्स ज़ीरो आएगा।
एन पाई को बोलते क्या है? इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई। क्या बोलते हैं? एन मतलब इंटीजर, पाई यानी पाई। तो एन पाई का मतलब क्या हो गया? इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई। और ये जो अभी मैंने चीज़ लिखी है two n plus one pi by two, इसका मतलब क्या हो गया? Odd multiple of pi. Two n plus one का मतलब ऑड है और pi by two pi by two है, तो odd multiple of pi by two. तो सिंपल सी बात जो याद रखने की है वो ये है कि इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई पे साइन ज़ीरो होता है, साइन की वैल्यू ज़ीरो होती है, कोई भी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई ले लो, यानी एक्स एक्सिस का एंगल ले लो, एक्स एक्सिस पे होने वाला पॉइंट ले लो, और odd multiple of pi by two that means y axis पे अगर आप कोई भी एंगल लोगे तो वहाँ पे कॉस की वैल्यू क्या होती है, हमेशा ज़ीरो होती है। ठीक है, यही लाइन यहाँ पे लिखी हुई है, ये समझाने के लिए था, आपको डायरेक्ट ये लिखना है। देखो इधर स्क्रीन पे कि x जब इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई होगा, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ़ पाई का मतलब एन पाई होगा, तब क्या होगा, साइन एक्स ज़ीरो होगा। और x जब odd multiple of pi by two होगा तब क्या होगा, कॉस एक्स ज़ीरो होगा। और ये दो रिलेशनशिप मैंने अभी आपको बताए थे, माइनस एक्स करोगे तो कॉस तो सोख लेता है, यानी कि कॉस ऑफ़ माइनस एक्स क्या आ जाता है, कॉस एक्स ही आ जाता है। ये प्रूव भी करके बताया मैंने, ऊपर से नीचे आया तो क्या फ़र्क पड़ा, ठीक है। और साइन ऑफ़ माइनस एक्स क्या हो जाता है, अपनी पुरानी वैल्यू का नेगेटिव हो जाता है। लेट से अगर साइन तीस डिग्री आपको पता है क्या होता है, क्या होता है साइन तीस डिग्री, एक बटे दो, वन बाय टू होता है। तो साइन ऑफ़ माइनस तीस डिग्री क्या होगा, माइनस एक बटे दो होगा, पिछली वैल्यू का नेगेटिव, पिछली वैल्यू का एग्जैक्टली नेगेटिव। लेकिन ये चीज़ कॉस के लिए करें तो सेम आंसर आएगा। कॉस तीस degree root three by two होता है ना, तो कॉस माइनस तीस डिग्री भी रूट थ्री बाय टू ही होगा, ये नेगेटिव नहीं करता, वो नेगेटिव साइन बाहर फेंक देता है, यानी कि वो पिछली वैल्यू का क्या कर देता है, नेगेटिव कर देता है। ठीक है, क्लियर है क्या? ठीक है, साइन ऑफ़ Trigonometric Functions चारों क्वाड्रेंट में, तो देखो साइन का कैसे चल रहा है, plus plus minus minus, cos का कैसे चल रहा है, plus minus minus plus, tan का अल्टरनेट चल रहा है प्लस माइनस प्लस, और नीचे के तो तीन इन्हीं तीनों के उल्टे हैं, तो साइन और कोसेक का सेम है, देखो plus plus minus minus plus plus minus minus है। Then cos किसका उल्टा है, मतलब रेसिप्रोकल है सेक का, तो plus minus minus plus plus minus minus plus, and then tan किसका रेसिप्रोकल है, कॉट का, तो plus minus plus minus plus minus plus minus. ठीक है क्या? तो छह Trigonometric Function के चार क्वाड्रेंट में साइन कंप्लीट है। ये code word A S T C, A all students of tenth class, A for all functions, S for sine and cosec, T for tan and cot, C for cos and sec. ये first quadrant, second quadrant, third quadrant, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में all functions positive, second quadrant में sine and cosec positive, remaining negative, third quadrant में कौन कौन पॉजिटिव, टेन एंड कौन कॉट पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव, एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस एंड सेक पॉजिटिव, बाकी सब यहीं तक सीखा? चलो जी graphs of six trigonometric functions with their domain and range is the topic for tomorrow. आज जो भी सीखा है सारा नोटेड होना चाहिए यहाँ तक का। ये ग्राफ से ऊपर ऊपर का जो भी टेबल बनाइए तो टेबल, ये कोड वर्ड्स लिखे हैं तो कोड वर्ड्स, यूनिट सर्किल बनाया, ये सब नोटेड होना चाहिए। वीडियो से करोगे सृष्टि, है ना? और पता भी होना चाहिए, याद भी होना चाहिए। ठीक है, क्लियर है? कल ग्राफ सीखेंगे। Okay, thank you so much for listening to us. Have a nice day, keep learning and bye.